Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस टाइम पर क्या current feeling है, क्या CURRENT ENERGIES है आपके पार्टनर की, आपके पर्सन की, आपके लिए tarot card से देखते हैं कि क्या एनर्जीज़ है आपके पार्टनर की। सो डियर गाइस, ये जो रीडिंग है वो कोई भी देख सकते हैं, मीन्स आप गर्ल है, बॉय है, मेल है, फीमेल है, या फिर कोई भी रिलेशन है आपका आपके पार्टनर के साथ, आप इस tarot card reading को देख सकते हैं। So no problem. And married relationship, love relationship, new beginning, third person या फिर कोई और रिलेशनशिप, सभी के लिए इस tarot card reading को आप देख सकते हैं। एंड राशि मैं बता दूंगी अकॉर्डिंग टू कार्ड, जो भी राशियाँ मुझे आएंगी समझ में या जो भी दिखेंगी tarot card के अकॉर्डिंग वो मैं आपको बताने वाली हूँ। एंड चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। सो, इस टाइम पर क्या एनर्जीज आ रही है आपके पार्टनर की? यहाँ पर तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस कार्ड्स को देख कर ना मैं मतलब फर्स्ट एनर्जीज़ में ये कार्ड, ओके, कभी भी ना फर्स्ट एनर्जीज़ में इस टाइप की एनर्जीज़ आती है तो ऐसा लगता है कि मतलब आपका जो रिलेशन है वो किसी और के हाथ में चला गया है। यहाँ पर एनर्जीज़ मुझे लग रही कोई कंट्रोल कर रहा है आपके पार्टनर को, बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग एनर्जीज़ आ रही है और वो हर तरीके से आपके पार्टनर को इतना कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है कि आपका पार्टनर जो है वो I think आपके पास नहीं आ रहा होगा। आप ये देखेंगे, इस कार्ड को ज़रा डिफाइन करेंगे, ये देखेंगे कि वो अपनी मर्ज़ी से नहीं आ रहे हैं या फिर थर्ड पर्सन ने कंट्रोल करके, क्योंकि यहाँ पर तो जो एनर्जीज आ रही है उसके हिसाब से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक क्वीन है और वो अपने कप्स के ज़रिए सारी चीज़ों को कंट्रोल करती है। ठीक है, अब आपके रिलेशन में, आपके लव लाइफ में, आपकी मैरिड लाइफ में, या फिर आपका जो भी रिलेशन हो आपके पार्टनर के साथ, उसमें भी क्या कोई एक ऐसा पर्सन है, क्या कोई एक ऐसा इंसान है, है ना, जो जो आपके पर्सन को, I am so sorry, जो आपके पार्टनर को अपनी तरफ से कंट्रोल करके रखा हुआ है और उसने इतना ज़्यादा कंट्रोल कर लिया है कि वो आपके प्यार को, आपकी मोहब्बत को, आपके रिलेशन को और सारी अपनी ज़िम्मेदारियों को भूल कर उसके पास चला गया है। ऐसी एनर्जीज मेरे को यहाँ पर आ रही है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मुझे बताइएगा क्या ये एनर्जी सही है जो आप देख आई है इस टाइम पर, रेजोनेट की है क्या आपको। एंड कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे कृष्णा लिखना बिल्कुल भी मत भूलिए। बड़ी पॉजिटिव सी एनर्जीज आती है, आप सभी लोग लिखते हैं, आप सभी लोगों को मेरा प्यार, जय श्री राधे कृष्णा। तो एनर्जीज क्या आ रही है इस टाइम पर और tarot card में लेंगे, डिफाइन करेंगे। देखो बहुत ज़्यादा वेटिंग एनर्जीज आ रही है। मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना आ, इस टाइम पर आपके जो पार्टनर है ना, उनकी फीलिंग्स आपके लिए बहुत ट्रू हो रही है। पहले पास्ट में बहुत चीज़ें दिक्कत हो गई और काफ़ी कुछ रिश्ता तोड़कर या छोड़कर आपको चले ज़रूर गए, लेकिन अब मुझे यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि अपनी जो उन्होंने मतलब जो गलती की थी ना, उस गलती को बहुत पछता रहे हैं। क्योंकि ये तो जो भी है थर्ड पर्सन के रूप में भाई, चाहे देखिए कोई आ, कोई भी हो सकता है, है ना, कोई ही शी हो, मेल फीमेल, या या कोई फैमिली है, या करियर, I don't know, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं क्योंकि जनरल रीडिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कंट्रोलिंग एनर्जीज आ रही ना, ये कंट्रोलिंग एनर्जीज यहाँ पर ये बता रही है कि सब कुछ ठीक चल रहा था और अचानक से ना आपके पार्टनर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए या फिर उनकी आप लोगों की ज़िंदगी में, लाइफ में इंटरफेयर करने के लिए कोई एक ऐसा पर्सन आ गया जो हाथ धोकर पीछे पड़ा हुआ है कि भाई हम इन्हें नहीं मिलने देंगे। ऐसा मेरे को यहाँ पर tarot card में लग रहा है। लेकिन अब आपके पार्टनर को देखकर लग रहा है कि उसकी एनर्जीज को देखकर लग रहा है कि भाई वो तो बहुत ज़्यादा मतलब इस टाइम पर परेशान भी है उस third party से और आपके पास आना भी चाहता है, उसको देखकर मुझे लग रहा है। एंड कहीं ना कहीं अगर आपको भी इग्नोर कर रहे हैं या फिर वो आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो क्योंकि देखिए हर कार्ड्स यहाँ पर यही बता रही है, ये भी कार्ड्स यहाँ पर यही कह रहा है कि आ, वो तो बहुत ज़्यादा मतलब उनकी फीलिंग्स में ट्रू लव है इस टाइम पर आपके लिए। और ये भी बात है नज़र आ रही है मेरे को यहाँ पर कि आ, समझ चुके हैं आपको कि शायद आप अपनी जगह बिल्कुल सही थे और उन्होंने मतलब आपका आप आपको खोकर बहुत बड़ी मिस्टेक की, बहुत गलती की। तो यहाँ पर ये कार्ड से एनर्जीज भी आ रही है कि मतलब ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, स्ट्रेस ले रहे हैं। अब देखो स्ट्रेस तो वो लेंगे ही, एक चीज़ मैं बता दूं, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज मैं देख रही हूँ उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग देखो स्ट्रेस तो बनता है। क्यों? क्योंकि जब आपके साथ प्रॉपर रिलेशन था, जब आपके साथ एक अच्छी हैप्पी एनर्जीज थी, और देखो हैप्पी एनर्जीज के साथ कार्ड भी स्ट्रेंथ, मतलब आपके साथ जब स्टेबल थे, है ना, जब बनी बनाई चीज़ में आप, जब बनी बनाई चीज़ को आप बिगाड़ोगे, ख़राब करोगे, तो फिर एक ना एक दिन स्ट्रेस तो लेना ही होगा ना डियर गाइस, है ना। मैं गलत तो नहीं बोल रही हूँ ना? क्योंकि जब आप सब कुछ ठीक है और जब आप सारी चीज़ों को ठीक होने के बाद भी जब उस पर पानी फेंकोगे, आप उसको हटाओगे, let go करोगे, तो बाद में फिर स्ट्रेस होगा ना, अफसोस तो होगा ना कि सब कुछ तो ठीक था और अभी सडनली जो है बिगाड़ दिया आपके पार्टनर ने, इग्नोर करने लग गए। और जो जिसने देखो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, ओवर थिंकिंग, सोचते बहुत ज़्यादा है आपके पार्टनर, है ना, सोचते बहुत ज़्यादा है, गहराई से मनन करते ना, मेरे ख्याल में पास्ट के बारे में सोच रहे हैं I think.
पास्ट इनको बहुत याद आ रहा है, अब इनको पास्ट याद आ रहा है। पास्ट में वो चीज़ें याद आ रही हैं जो आप इनके साथ हैप्पी एनर्जीज़ में थे। आपकी मैरिड लाइफ होगी, लव लाइफ होगी, या फिर आप आप एक दूसरे को कैसे मतलब टेक केयर करते थे, कित कैसे बातें करते थे, कितनी कितनी बातें, हंसी, हैप्पी एनर्जीज़, रोमांटिक एनर्जीज़, वो सारी चीज़ें मेरे को यहाँ पर दिख रही ना। और अभी देखो ये कैसी एनर्जीज़ में आ गए हैं आपके पार्टनर। एवरी टाइम सोचना, thoughts, thinking, over thinking, stress, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है मेरे को। और अब कंट्रोल भी किसी दूसरे का हो गया है तो कहीं ना कहीं उस एनर्जी से निकल भी नहीं पा रहे, पर चाहा है कि निकल जाए उस कंट्रोल से, वापस मिल जाओ आप उनको। अब पहले तो कदर नहीं की आपकी और अब चाह रहे हैं कि वापस मिल जाओ, क्योंकि यहाँ पर मेरे को दिख रहा है, क्योंकि आपका लव दिख रहा है मेरे को यहाँ पर, स्ट्रेंथ का कार्ड है। मीन्स आपने तो प्रॉपर लव दिया था, प्रॉपर आपने उनको अपना सपोर्ट दिया, सब कुछ ठीक था आपकी तरफ से, लेकिन आई थिंक शायद उनको समझ नहीं आ रहा था, है ना, तो शायद वो आपकी कदर नहीं की। ये चीज़ें मेरे को यहाँ पर दिख रही हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, और कंट्रोल यहाँ पर जो भी पर्सन है ना उसने इतना कंट्रोल कर रखा है कि इनकी बहुत सारी चीज़ें भी डिस्टर्ब हो गई हैं, मतलब लाइफ में डिस्टर्बेंस बहुत हो गया। तो अभी आपके पार्टनर ने ना मतलब एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे लग रहा है कि तरस रहे हैं वो आपके प्यार पाने के लिए। देखो जो भी कार्ड्स मतलब मेरे को दिख रहे हैं वो बराबर यही यही बोल रहे हैं कार्ड्स मेरे को। आज की आज के कार्ड तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या बोलूँ आपसे। हर कार्ड मेरे को ये बोल रहा है कि मैम मुझे वापस जाना है अपने पार्टनर के पास, मतलब आपके पार्टनर आपके पास वापस आना चाहते हैं डियर गाइस। यहाँ पर एक एक कार्ड यहाँ पर ये बोल रहा है, मैं आपको दिखाती भी हूँ। देखो यहाँ पर तो वेट एनर्जीज आ रही है, ठीक है, यहाँ पर ओवर थिंकिंग एनर्जीज आ रही है, इसको देखो यहाँ पर ये वेंट्स की एनर्जीज आ रही है कि भाई आप वापस चलो, वापस चलो, मुझे नहीं रहना इस थर्ड पर्सन के साथ। यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स, कप लेकर आपके पास आ रहे हैं, आपको अपना प्यार देना चाहते हैं, अपनी जिम्मेदारी पूरी करना चाहते हैं, जो कमेंट किया था आपको वो पूरा करना चाहते हैं। बहुत हो गया आपसे दूरियां, अब नहीं बर्दाश्त हो रही उनको। यहाँ पर पेंटिकल्स की एनर्जीज आ रही है, अपना पेंटिकल्स आपको, मतलब हर कार्ड तो मेरे को यही बोल रहा है कि आपके पार्टनर वापस आएंगे। एक कार्ड ऐसा नहीं है जो मेरे को ये बोल रहा है कि मैं नहीं आऊँगा। हर कार्ड यही बोल रहा है कि पार्टनर वापस आएंगे, पार्टनर वापस आएंगे। उनकी फीलिंग्स बहुत ज़्यादा प्योर हो रही हैं। लव जो है ना ट्रू, आपका लव देखो, सच्ची फीलिंग्स, ट्रू लव।
एक न एक दिन समझ आ ही जाती हैं, है ना। अगर आप आप जो भी एनर्जीज़ में होगे, निगेटिव हो, पॉजिटिव हो, ट्रू एनर्जीज़ में हो, या जो भी सच्चाई होगी, एक न एक दिन सामने आ जाती है। तो आज क्या हो रहा है कि आपके पार्टनर को आपकी सच्चाई पता चल चुकी है, वो सच्चाई जिससे वो दूर भाग रहे थे। मतलब आपको, आपसे वो लव करते थे, लेकिन जो भी थर्ड पर्सन थी उसको ज़्यादा उन्होंने इंपॉर्टेंस दे दी, ये उनकी सबसे बड़ी गलती हो गई। यहाँ पर कुछ ऐसे भी एनर्जीज हो सकती है, कोई ही शी हो सकता है जो आपके पार्टनर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए उसने बहुत सारी चीज़ें की हो, उनके ऊपर बहुत फाइनेंशियल सपोर्ट दिया हो उनको, या फिर बहुत सारी चीज़ें। एज मुझे लग रहा है कि एज डिफरेंस हो सकता है थर्ड पर्सन में, आपके पर्सन में मुझे एज डिफरेंस भी दिखाई दे रहा। हो सकता है कि आपका पार्टनर जो है वो बहुत एज का हो या बहुत कम एज का हो, थर्ड पर्सन काफ़ी कम एज का हो, या फिर इधर ज़्यादा एज का भी हो सकता है। मतलब दोनों की एज डिफरेंस हो भी सकती है, लेकिन मुझको दिख रही है। अच्छा, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन आपका आपके पार्टनर के साथ हो सकता है, ठीक है, क्योंकि जनरल रीडिंग है तो एनर्जीज मुझे जो मिल रही है मैं वो बताती जा रही हूँ आपको। आ, अच्छा आ, हाँ, क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में अगर आपका पार्टनर है तो मैं ये देख रही हूँ कि वो पहले बहुत ज़्यादा ध्यान रखता था आपके ऊपर, लेकिन अभी बीच से मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी कम हो गया है उनका, आ, मतलब इग्नोर ज़्यादा कर रहे हैं। तो अगर ऐसा है कि वो लॉन्ग डिस्टेंस में है और इग्नोर कर रहे हैं आपको, तो समझ लीजिए कोई थर्ड पर्सन है उनके पीछे, क्योंकि एनर्जीज है यहाँ पर, और वो third party ना उनको एवरी टाइम कंट्रोल कर रही है, जिसकी वजह से उनका ऐसा रवैया हो रहा है। लेकिन वो जो थर्ड पर्सन है ना, उनसे उनको फियर भी है। यहाँ पर भी मुझे ये भी दिख रहा है कि फियर बहुत ज़्यादा है उनको। अच्छा, आपके साथ आपका जो पार्टनर है, मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप मैरिज के लिए देख रहे हो, नहीं देख रहे हो तो कोई बात नहीं, अगर मैरिज के लिए ही खाली देख रहे हो कि मैरिज का कमिटमेंट देंगे कि नहीं, देखो ये आपसे मैरिज तो करना चाहते हैं, इनके दिल में फीलिंग्स हैं, लेकिन थर्ड पर्सन बहुत ज़्यादा इनको अपनी तरफ जो है ना, मतलब इनको परेशान भी कर सकता है, या फिर आ, आप दोनों को अलग कर रहा है, या फिर थर्ड पर्सन नहीं चाहता है। तो कंट्रोलिंग एनर्जीज आ रही है। और आपके पर्सन जो है वो उन्होंने क्या किया कि पहले उसको बहुत ज़्यादा मतलब रिस्पॉन्स दे दिया, आप अब दूर भाग रहे हैं क्योंकि अब उनको लग रहा है कि मतलब ये सही नहीं है। तो लेकिन तब तक ना आपके साथ भी यहाँ पर बहुत गड़बड़ हो गई, मतलब पूरा साइलेंस हो गया ना रिश्ता। तो आपके पार्टनर थर्ड पर्सन के पास जाकर आपके साथ रिश्ता और डिस्टर्ब कर लिया, मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है। और अब थर्ड पर्सन उनके ऊपर इतना कंट्रोल कर रहा है कि उनको वापस भी प्रॉपर तरीके से नहीं आ पा रहा। लेकिन फिर भी आपके पार्टनर की एनर्जीज को देखकर मुझे लग रहा है कि ये डेफिनेटली आके ही मानेंगे आपके पास, क्योंकि यहाँ पर ना मेरे को वेंट्स नज़र आ रहा है, मतलब ऐसी एनर्जीज आ रही है, और ज़्यादातर वेंट्स की एनर्जीज आ रही है। धनु राशि, मेष राशि, सिंह राशि, कर्क और वृश्चिक राशि और पाइसेस, यानी कि कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकते हैं, ठीक है। एंड आ, कन्या वृषभ हो सकती है, ठीक है। वर्गो यानी कि टॉरस, टॉरस एंड वर्गो, कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि, ठीक है, हो सकती है यहाँ पर। और मैं देख लूँ just a minute, I think swords मेरे पास नहीं है, ठीक है, सोर्ट्स नहीं है, तो सोर्ट्स अभी नहीं है। अगर सोर्ट्स की एनर्जीज आएगी तो मैं बताऊंगी, अभी फ़िलहाल सोर्ट्स की एनर्जीज मेरे पास नहीं है। तो ये जो राशि मैंने बताई है आपको, ये राशि आपके पार्टनर की हो सकती है। हो सकता है कि आप इस राशि के पार्टनर से डियर गाइज डील कर रहे हो, ठीक है। एंड यहाँ पर मेरे को दिख रही है टाइमलेस से अच्छा मेरी tarot card reading. अगर कभी भी अचानक से सडनली मेरी tarot card reading आपके सामने आ जाए ना, तो समझ लीजिए कि ये जो एनर्जीज़ है आपके पार्टनर की एनर्जीज़ है और वो चाह रहे हैं आ, कुछ कहना मैसेज या फिर कुछ एंजल्स मैसेज आपको गाइड करना चाह रही है, इसलिए मेरी रीडिंग आपके सामने आ गई है। तो देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या हो क्या रहा है। अब आपके आपके कार्ड्स ले लेती हूँ मैं और देख लेती हूँ कि क्या एनर्जीज हो रही है। बाकी आपके जो पार्टनर है ना, उनकी जो फीलिंग्स आ रही है, भाई अंदर से तो बहुत घबरा रहे हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर मेरे को दिख रहा है कि वो आपसे अब दूर रहना नहीं चाहते हैं, बहुत हो गया दूरियाँ। अब उनको मतलब ये लगने लगा है ना कि मतलब ऐसे तो हमारा रिलेशन ही टूट जाएगा, ऐसे तो आप दूर चले जाओगे। और ये भी देखो एक चीज़ ये भी हो गई है कि आ, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दूरियों दूरियों से ना उनको समझ भी आ गया है कि मतलब क्या गड़बड़ की है उन्होंने अपने साथ, है ना। खुद भी देखो आपके पार्टनर की आ, कुछ मिस्टेक्स हैं यहाँ पर, सॉरी टू से, लेकिन आ, मेरे को देखो दिख रही हैं आ, कुछ मिस्टेक्स तो ठीक है, क्योंकि पहले आपके पार्टनर को समझ होना चाहिए थी, इतनी अंडरस्टैंड करना चाहिए था कि थर्ड पर्सन में जाने से पहले कि उन्हें हो सकता है कि वो थर्ड पर्सन ठीक हो कि नहीं हो। जब रिलेशन उन्होंने आपसे रखा था तो देखो आपके पास ही उन्हें आना चाहिए था। अब ये आ रहे हैं आपके पास और अब थर्ड पर्सन का कंट्रोल आ रहा है, तो कितनी ज़्यादा मिस्टेक हुई ना। तो इनको जाना ही नहीं चाहिए था थर्ड पर्सन में, जो अब इनको इतना ज़्यादा आपको लेकर पैशनेट हो रहे, स्ट्रेस हो रहे, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। क्योंकि अब उनको जब कंपेयर करता है ना बंदा, कंपेयर उन्होंने थर्ड पर्सन से आपको कंपेयर किया, तो अब उनको कंपेयर करने में लग रहा है कि मतलब कोई बराबरी ही नहीं है आपकी और थर्ड पर्सन की। थर्ड पर्सन तो बिल्कुल आ, मतलब उनको उनको पसंद ही नहीं है। बहुत ज़्यादा मतलब अग्रेसिव एनर्जीज आ रही है आपके पार्टनर की third party को लेकर, चिढ़ मच रही है थर्ड आपके पार्टनर को थर्ड पर्सन से, मिसअंडरस्टैंडिंग भी आपस में बनती भी नहीं है, फिर ये भी मुझे लग रहा है। अच्छा आपकी एनर्जीज को मैं देख रही थी तो आपकी एनर्जीज में देखो सक्सेस का कार्ड है डियर गाइस। अब आपकी एनर्जीज में यहाँ पर बहुत सारे कार्ड्स हैं और गुस्सा भी मेरे को आपका दिख रहा है। आ, हो सकता है कि कुछ लोगों में हो गुस्सा, किस लिए? क्योंकि पार्टनर ने कमिटमेंट किया, वादा किया, लेकिन जब कमिटमेंट का वादा टाइम आया तो वो फैमिली फैमिली या थर्ड पर्सन लाइक जो भी चीज़ें बीच में आ गई ना, तो आप आपको गुस्सा आ रहा है कि भाई ये चीज़ें पहले क्लियर होनी चाहिए थी। और क्योंकि पहले शायद आपको बहुत ज़्यादा बोला था I think कि भाई मैं साथ दूंगा, हमेशा दूंगा, ऑलवेज़ रहूँगा, ये वो दुनिया भर की बातें, और अब जब टाइम आया साथ देने का तो वो है ना। तो यहाँ पर एक एनर्जीज यहाँ पर ये भी आ रही है, देखो पहले मैं ये वाला कार्ड लूँगी, तो यहाँ पर शेयर नहीं कर रहे होंगे आपके पार्टनर आपसे, शेयर करना बंद कर दिया होगा मुझे लग रहा है। व्यवहार ऐसे कर रहे होंगे जैसे लाइक इग्नोर करना, बातचीत पहले से बहुत कम हो गई होगी जहाँ तक मेरे को दिख रहा है है ना। आ, ऐसा लग रहा है, हो सकता है नो कॉन्टैक्ट में ही टाल दिया हो आपको, प्रॉपर ब्लॉक, ये भी हो सकता है कि आप बात ही नहीं करेंगे, लेकिन अंदर ही अंदर आपके पार्टनर की जो फीलिंग्स आ रही है ना वो स्ट्रेसफुल आ रही है, बहुत कंट्रोल है थर्ड पर्सन का। अच्छा, आपकी ये जो कार्ड्स है मैंने आपको बता दिए, ये कार्ड्स और हैं आपके, मैं बता देती हूँ। देखो सक्सेस की एनर्जीज है आपके कार्ड में, न्यू विज़न। तो देखो आपके जो पार्टनर के कार्ड्स हैं मैं निकाल लेती हूँ, जस्ट ए मिनट, मैं इनको कंपेयर करके दिखाऊंगी ना आपको तो थोड़ा समझ आएगा आपको भी अच्छे से। देखिए देखिए आपकी जो एनर्जीज है, आपके जो कार्ड्स है उसमें सक्सेस का कार्ड आया, न्यू विज़न, मतलब कोई रास्ता सुलझेगा। अब आपके पार्टनर आना चाह रहे हैं आपकी तरफ, यहाँ पर जो कार्ड्स है वो यही कह रहे हैं कि भाई मुझे जाना है, लेकिन यहाँ पर कंट्रोल है थर्ड पर्सन का, मैंने आपको बताया, सारी एनर्जीज मैंने आपको बताई कि third party का बहुत कंट्रोल है, लेकिन उनकी फीलिंग्स है कि भाई वो आपके पास अब आएंगे। अब उनकी ज़िद है, मैंने आपको बताया कि हो सकता है कि फायर साइन हो तो ज़िद्दी अग्रेसिव ऐसी एनर्जीज आ रही हैं। तो ये एनर्जीज है कि भाई आपके पार्टनर आपकी तरफ चल दिए हैं, मतलब उनकी फीलिंग्स। सबसे पहला क्या होता है ना कि हम अपने मन को तैयार करें कि मैं जाना क्या, जाएंगे तो हम तभी ना, तो फीलिंग्स उनकी आ चुकी हैं आपके लिए और वो आपको ही अपने जीवन में लेकर आएंगे। यहाँ पर ये एनर्जीज बता रही है। फ्यूचर को अगर मैं देखूँ तो फ्यूचर आपका साथ है, फ्यूचर आपका साथ है। अगर आप प्रिपेयर हैं आज भी, अगर आप उनको welcome कर रहे हैं और चाहते हैं कि हाँ भाई अगर वो आएंगे तो भाई ठीक है, welcome है, क्योंकि शायद आप चाहते हो वो आपकी लाइफ में आए, आपकी भी लाइफ अधूरी है उनके बिना, I think जहाँ तक मेरे को दिख रहा है आपके कार्ड से। सो, इनकी फीलिंग्स है और आपके कार्ड्स में है सक्सेस। एंड यहाँ पर जो कार्ड है ये ये कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कार्ड ये बता रहा है कि देखो ये आना चाहते हैं लेकिन थर्ड पर्सन का कंट्रोल है, ठीक है। आपके कार्ड में सक्सेस दिखा रहा है डियर गाइस कि हाँ डेफिनेटली आपके कार्ड में कम बैक होंगे। तो अब जब वो आना चाहते हैं, थर्ड पर्सन रोक रहा है, आपके कार्ड के एनर्जीज के अकॉर्डिंग सक्सेस है, तो यहाँ पर कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। यहाँ पर आप देख रहे हो कोई रास्ता निकलेगा। अब ये रास्ता जो है वो गॉड ही निकालेगा ताकि वो आपके पास सक्सेसफुली पहुँच जाए, मीन्स प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, ठीक है। तो एनर्जीज है यहाँ पर और कहीं ना कहीं आ, अगर आप इस टाइम पर भी पॉजिटिव भी हो रहे हो और फीलिंग्स आपको गुड आ रही है तो मीन्स कहीं ना कहीं कुछ अच्छा होने वाला है। देखो मैं भी आपकी रीडिंग्स कर रही हूँ, आप मेरे से रीडिंग्स ले रहे हो, तो कहीं ना कहीं ईश्वर ने मिलाया है ना, तो ईश्वर ही रास्ता निकालता है, यूनिवर्स ही रास्ता निकालता है और मेरे ज़रिए ही सही आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर रास्ता निकला है, तो अपने स्ट्रेस को ज़रा बिल्कुल साइड कर दें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, क्योंकि आपका पार्टनर की एनर्जीज तो मुझे देखकर यहाँ पर लग रहा है कि वो अपना वादा निभाएगा, उसकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग वो आपकी लाइफ में आना है उसको और वो आकर ही रहेगा। सक्सेसफुल एनर्जीज़ है, आपका जो रिश्ता है वो बच जाएगा। मुझे दिख नहीं रहा है ऐसा कि रिश्ता जो है वो ख़त्म हो जाएगा, टूट जाएगा। यहाँ पर अगर टूट भी चुका है, बाई चांस ऐसी सिचुएशन है कि भाई टूट गया है, तो भी यहाँ पर देख रहे हो ना आप कार्ड्स कितना अच्छा है, न्यू विजन। कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, कोई नया रास्ता, कुछ नई सोच, कुछ तो ऐसा होगा जो आप मिल जाओ। यहाँ पर आपका मिलना हंड्रेड परसेंट तय है। मेरे को यहाँ पर दिख रहा है बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जिनका इस घड़ी में रीयूनियन हो जाए, इस टाइम ऑफ पीरियड में रीयूनियन हो जाए, सक्सेसफुल रीयूनियन। अब मैं एक कार्ड्स और लूँगी और इन्फॉर्मेशन दूँगी कि मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लें। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है, वहाँ से ले लीजिएगा। और पर्सनली tarot card reading के लिए कॉल नहीं किया करिए please, only WhatsApp message. WhatsApp के ज़रिए जितनी मर्जी आप बात पूछ लो, लेकिन कॉल नहीं। कॉल से बहुत प्रॉब्लम होती है, कॉल नहीं, केवल मैसेज के ज़रिए खूब पूछिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, रीडिंग करवाइए, पर ऐसे कॉल नहीं, ठीक है। एंड देखो अभी आपके लिए मैंने कार्ड्स लिया है। यहाँ पर कार्ड्स में एनर्जी जो आ रही है वो गोइंग विद द फ्लो की एनर्जी आ रही है। मीन्स कहीं ना कहीं फ्यूचर आपका इनके साथ है। धीरे धीरे चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बढ़ाना है। मंजिल पाने के लिए हमें क्या करना होता है, धीरे धीरे चलना होता है ना। अगर हमें मंजिल है, धीरे चले, तेज़ चले, लेकिन चलना होता है ना, तभी तो मंजिल मिलती है ना। एकदम तो नहीं पहुंच जाते ना मंजिल पर। तो यहाँ पर मैं यही बोल देख रही हूँ tarot card में एनर्जीज के अकॉर्डिंग कि अब क्या हो गया कि अभी इस टाइम पर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, तो बहुत कुछ बिगड़ चुका है। या तो पहले बीच में डिस्टर्बेंस नहीं होता, थर्ड पर्सन नहीं होता, आपका पार्टनर ईमानदारी से आपके साथ लॉयल रहता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन बहुत तरह की रही है, तो वो चीज़ें डिस्टर्ब हो गई। अब क्या हो रहा है कि जो चीज़ डिस्टर्ब हो जाती है वो दोबारा से जब जुड़ती है तो धीरे धीरे ही आगे बढ़ती है, लेकिन बढ़ती है, ऐसा नहीं है कि टूट गई तो टूट ही गई, ऐसा नहीं होता है, जुड़ता भी है। हमारी सोच अगर पॉजिटिव होगी तो चीज़ें ठीक भी होती हैं, है ना। तो इसलिए आपको मंजिल मिलेगी आपके रिलेशन में, मैं यहाँ पर देख रही हूँ। सो प्लीज़ अपने माइंड को पॉजिटिव रखें, हैप्पी रहें and take care, bye bye. And comment box में जय श्री राधे कृष्ण लिखना बिल्कुल भी मत भूलिए। And take care, bye bye dear guys.